ओके, तो आज अपन देखने वाले हैं Microbiology में यूनिट 4 का एक टॉपिक जिसका नाम है microbiological assay of vitamins. अपन देखेंगे कि विटामिन जो है सही से बैक्टीरिया की ग्रोथ करवा पाता है या नहीं। तो इसके लिए अपन दो टेस्ट देखने वाले हैं, तो लेक्चर को ध्यान से सुनना। और अगर आपको सारे लेक्चर्स की पीडीएफ वगैरह की नीड है तो मैंने टेलीग्राम के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाके देख सकते हो। और अगर आपको बाकी के लेक्चर देखने हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक दे रखी है, आपको सारे लेक्चर अवेलेबल हो जाएंगे। तो चलो चलते हैं अपने टॉपिक पे, microbiological assay पे। तो चलो शुरू करते हैं आज का topic microbiological assay of vitamin. आप सभी जानते हो विटामिन का क्या काम है, एक ग्रोथ फैक्टर है विटामिन जो कि ग्रोथ करवाता है। अगर मान लो बैक्टीरिया है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, उनको मैं अगर विटामिन दे दूं तो क्या वो ग्रो नहीं करेंगे? बिल्कुल ग्रो करेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे, अपना नंबर बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना विटामिन जो है इंपॉर्टेंट ग्रोथ फैक्टर है, needed for growth multiplication of micro organism. अपने नंबर बढ़ाते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब उनको मिल जाता है विटामिन, क्योंकि विटामिन एक ग्रोथ फैक्टर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, micro organism are very sensitive to small amount of growth factor. और माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो छोटे से ग्रोथ फैक्टर में ही बहुत ज़्यादा ग्रो कर लेते हैं। और अब मैं तो पूरे पूरे विटामिन दे रहा हूँ उनको, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा ग्रो करेंगे विटामिन में, ठीक। कौन? Micro organism. अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है test micro organism use for assaying the water. अगर वाटर है तो वाटर सोल्यूबल विटामिन, जैसे vitamin B twelve, vitamin B six, ठीक है। Test micro organism used as lactobacillus, हम यहाँ पे कौन सा लेने वाले हैं? लैक्टोबैसिलस लेने वाले हैं। तो देखो आ, अपन दो मेथड देखने वाले हैं, एक तो देखेंगे टिट्रीमेट्रिक मेथड। अब देखो नाम से क्या पता लग रहा है, टिट्रीमेट्रिक मतलब यहाँ पे होने वाला है टाइट्रेशन, टी आई टी, ठीक है, T I T R I आ रहा है, तो टाइट्रेशन होने वाला है यहाँ पे, ठीक। और सेकंड वाला है टर्बिडीमेट्रिक। टर्बिडीमेट्रिक मतलब धुंधलापन आने वाला है, और धुंधलापन जितना ज़्यादा आएगा टेस्ट ट्यूब में मतलब उतने ज़्यादा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, मतलब अपना जो विटामिन है वो उतना ही अच्छा है, क्योंकि विटामिन क्या कराता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ करवाता है। और अगर टर्बिडिटी ज़्यादा होगी टेस्ट ट्यूब में, धुंधलापन ज़्यादा होगा, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज़्यादा है, ठीक है। अपन ने लास्ट लेक्चर में भी बात करी थी। तो चलो दोनों मेथड को अच्छे से देखते हैं, तो आपको ध्यान से सुनना है, समझना है, क्योंकि जितना आप समझोगे उतना अच्छे से आप थ्योरी बना सकते हो। नोट्स की टेंशन मत लो, नोट्स आपको टेलीग्राम की लिंक दे रखी वहाँ से मिल जाएंगे। वैसे तो आप खुद ही बना लोगे इस लेक्चर को सुनने के बाद। तो चलो शुरू करते हैं पहला मेथड जिसका नाम है टाइट्रीमेट्रिक मेथड। अब देखो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको लेनी है दस टेस्ट ट्यूब, ठीक है। अपन काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक। दस टेस्ट ट्यूब ले ली। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन डालना है। स्टैंडर्ड सॉल्यूशन किसका? विटामिन का। स्टैंडर्ड मतलब pharmacy से अप्रूव्ड सॉल्यूशन है कि ये वाला विटामिन जो है बैक्टीरिया की ग्रोथ करवाएगा ही करवाएगा, ठीक है। तो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन डालना है अपन को। जैसे इसमें अपन ने जीरो एम एल ही डाला, कुछ नहीं, point five M L, one M L, point five बढ़ाते हुए चलना है, one point five, two M L, two point five, three M L, four M L, ठीक है। अब यहाँ पे एक एम एल बढ़ा दिया अपन ने, फिर four point five M L और फाइव एम एल। तो इस तरह से अपन को एम एल बढ़ाते हुए चलना है स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का, ठीक।
उसके बाद अपन को क्या करना है, यहाँ पे देखो अपन को डालना है बी एम एस एस। इसका फुल फॉर्म मैं बताऊँ तो बेसल मीडिया स्टॉक सॉल्यूशन, ठीक है। अभी आपने कुछ नहीं किया, दस तो टेस्ट ट्यूब ली, उसके अंदर स्टैंडर्ड सॉल्यूशन डाला पॉइंट फाइव बढ़ाते हुए, ठीक। उसके बाद मैं आपको बोल रहा हूँ कि बेसल मीडिया स्टॉक सॉल्यूशन आपको डालना है पाँच पाँच एम एल, डाल दो सर, ये डाल दिया पाँच एम एल, पाँच एम एल, पाँच एम एल, ठीक है। ऐसे करते हुए सब में पाँच पाँच एम एल डाल दो यार, हाँ डालते जाओ, ठीक है। तो जैसे ही तुम पाँच पाँच एम एल डाल दोगे, अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें स्टेराइल वाटर डालना है। क्या डालना है? स्टेराइल वाटर, ठीक है। क्यों डालना है? क्योंकि तुम्हें दस एम एल पूरा करना है, हर टेस्ट ट्यूब में तुम्हें दस एम एल पूरा करना है। तो देखो मान लो पाँच तो ये हो गया, ठीक है, B M S S basal media stock solution, point five अपना स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हो गया, ठीक है। तो अभी भी बचा है तो उसको आप फिलअप कैसे करोगे, मेकअप कैसे करोगे, उसको आप डालोगे स्टेराइल वाटर, ठीक है, और दस एम एल तक आपको फिल करना है। ये बात क्लियर हुई? तो आप यहाँ पे एक बात ध्यान रखना कि जो आप ये ले रहे हो पाँच M L basal media stock solution, ठीक है, ये क्या करता है, ये प्रमोट करता है बैक्टीरिया की ग्रोथ को, ठीक। अब मान लो मैंने कोई भी एक टेस्ट ट्यूब ले ली, जैसे मान लो मैंने ये वाली ले ली। अब यहाँ पे क्या था, two point five M L standard solution, क्योंकि पॉइंट फाइव बढ़ाते जा रहे तो यहाँ पे आएगा टू पॉइंट फाइव, ठीक है। और फाइव एम एल अपन ने डाला बेसल मीडिया स्टॉक सॉल्यूशन, और थ्री एम एल अपन ने डाला स्टेराइल वाटर, क्योंकि अपन को टेन एम एल पूरा करना था। तो एक्चुअली तो यहाँ टू पॉइंट फाइव एम एल ही आएगा, क्योंकि टोटल टेन एम एल करना था, ठीक है। तो तुम्हें तो टेन एम एल करना है, सीधी सी बात। तो इस तरह से तुमने टेन टेन एम एल फिल कर दिया। अब तुम्हें क्या करना है, टेस्ट सॉल्यूशन, ठीक है। किसका टेस्ट सॉल्यूशन? तुम्हारे vitamins का टेस्ट सॉल्यूशन। ये ऊपर तो क्या कर रहा अपन ने स्टैंडर्ड वाला डाला, अब इसमें भी सेम करना है, आपको टेस्ट सॉल्यूशन डालना है, ठीक है, बी एम एस एस डालना है। जैसे मान लो टेस्ट सॉल्यूशन मैंने यहाँ पे डाल दिया एक एम एल, यहाँ पे दो, यहाँ पे तीन, यहाँ पे चार। अब फिर बेसल मीडिया स्टॉक सॉल्यूशन पाँच पाँच एम एल, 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 ठीक। ऊपर भी यही किया था, ऊपर टेस्ट नहीं था, ऊपर स्टैंडर्ड था जो pharmacy से अप्रूव था। इधर है टेस्ट जो कि अपन ने बनाया, इधर अपन ने एक एम एल, ठीक है, इसको हटा देता हूँ एक सेकंड में। अब देखो, अब देखो मैंने मार्कर हटा दिया, अब ध्यान से देखो, देखो यहाँ पे जैसे मान लो मैंने टेस्ट सॉल्यूशन डाला एक एम एल इसमें, ठीक है, ये लिखा हुआ है मैंने test solution, basal media stock solution डाला मैंने पाँच एम एल, टोटल कितना हो गया छः एम एल। चार एम एल में डालूंगा स्टेराइल वाटर क्योंकि मेरे को कंप्लीट करना है दस एम एल, ठीक है। तो इस तरह से मैंने कर लिया। ऊपर भी किया था पर ऊपर स्टैंडर्ड वाला था, इधर अपन टेस्ट वाले से कर रहे हैं जो कि अपना अपन ने बनाया है विटामिन, वो वाला अपन चेक करने के लिए कर रहे हैं। अब देखो क्या करना है, remaining we add sterile water to make up the required volume. हमने देखा कि जो बचा हुआ है उसमें हमने स्टेराइल वाटर डाल दिया ताकि हम रिक्वायर्ड वॉल्यूम जो है टेन एम एल जो है फिल कर सके, ठीक है। ये बात हमने देख ली, दोनों में हमने ऐसा ही किया कि जो रिक्वायर्ड वॉल्यूम मेकअप करना था उसको हमने स्टेराइल वाटर से मेकअप कर दिया टेन एम एल तक। अब देखो अपन क्या करेंगे, ऊपर की दस टेस्ट ट्यूब को और नीचे की चारों टेस्ट ट्यूब को, ये जो चारों हैं इनको अपन डालेंगे ऑटोक्लेव पे। ऑटोक्लेव पे क्यों डाल रहे हैं? क्योंकि स्टेरिलाइज हो जाएगी, स्टेरिलाइजेशन हो जाएगा, जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जितने भी सारे किल हो जाएंगे, ठीक है।
121 डिग्री सी पे आप डालोगे 5 मिनट के लिए। किस पे? ऑटोक्लेव पे। और ऑटोक्लेव में क्या होगा? STERILIZATION होगा, सारे बैक्टीरिया क्लीन हो जाएंगे। 121 डिग्री सी 5 मिनट्स के लिए। अब देखो क्या होगा। देखो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है now after this it free from bacteria, बिल्कुल होने हैं क्योंकि STERILIZATION हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन 14 टेस्ट ट्यूब को रूम टेम्परेचर पे रख देंगे और उसमें ऐड कर देंगे एक एक ड्रॉप इनऑक्यूलम। क्या ऐड कर देंगे? एक एक ड्रॉप इनऑक्यूलम ऐड कर देंगे। ठीक है सर, समझ में आ गई कि 14 टेस्ट ट्यूब को आपने ऑटोक्लेव पे रखा है STERILIZATION पे 121 डिग्री सी पे 5 मिनट्स के लिए, ठीक है। उसके बाद उसके अंदर के सारे बैक्टीरिया मर गए। फिर अपन ने 14 टेस्ट ट्यूब को रख दिया रूम टेम्परेचर पे। अब उसमें एक एक ड्रॉप हम इनऑक्यूलम ऐड कर रहे हैं। सर ये इनऑक्यूलम क्या है? तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है इनऑक्यूलम क्या है, जहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रोथ करें, ठीक है। तो एक एक ड्रॉप हमने डाल दिया बाहर निकालने के बाद inoculum. Now after add inoculum we placed it on incubator 64 to 72 hours at 30 to 37 degree C. अब क्या करा, जैसे ही 14 टेस्ट ट्यूब को हमने निकाला, उसमें एक एक ड्रॉप इनऑक्यूलम डाला, हमने उसको क्या करा, इंक्यूबेटर में रख दिया 64 से 72 घंटे तक के लिए 30 से 37 डिग्री तक, ठीक है। इस टेम्परेचर पर रखना है, इतने घंटे रखना है। और अब क्या करना है, अब है मेन काम टाइट्रेशन का। तो चलो एक बार अपन और देख लेते हैं टाइट्रेशन देखने से पहले कि हुआ क्या क्या, ताकि अपने जो है माइंड में पिक्चर क्लियर रहे। देखो कुछ भी नहीं था, 10 टेस्ट ट्यूब अपन ने ली थी यहाँ पे, ठीक है। स्टैंडर्ड सॉल्यूशन डाला था उसमें, फिर बेसल मीडिया स्टॉक सॉल्यूशन डाला था और 10 एम एल पूरा करने के लिए अपन ने डाला था स्टेराइल वाटर, ठीक। फिर अपन ने नीचे भी यही किया, पर इस बार स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की जगह अपन ने लिया टेस्ट सॉल्यूशन, यहाँ पे लिया अपन ने ट्यूब। और अपन ने क्या करा, सबसे पहले अपन ने लिया यहाँ पे टेस्ट सॉल्यूशन, जैसा कि ऊपर अपन ने स्टैंडर्ड सॉल्यूशन लिया था वैसे यहाँ पे टेस्ट सॉल्यूशन ले लिया। फिर B M S S basal media stock solution डाला और फिर अपन ने स्टेराइल वाटर डाला ताकि अपन वॉल्यूम मेकअप कर सके। ये बात क्लियर है। उसके बाद कुछ नहीं करा, ऑटोक्लेव पे रखा, STERILIZATION करा, टेम्परेचर मैंने आपको बता दिया 121 डिग्री सी 5 मिनट के लिए। उसके बाद ये जो है फ्री फ्रॉम बैक्टीरिया हो गए। फिर इसको अपन ने निकाला, फिर इनऑक्यूलम डाला और इनऑक्यूलम डालने के बाद अपन ने इसको इंक्यूबेट कर दिया 64 टू 7 30 टू 37 डिग्री सी। अब ये जो 14 टेस्ट ट्यूब है इनका अपन करने वाले हैं टाइट्रेशन, ठीक है। तो चलो देखो होता क्या है। तो ध्यान से सुनना, आपने फर्स्ट सेमेस्टर में भी देखा होगा कि यार टाइट्रेशन करा रहे हैं तो टाइट्रेंट तो ज़रूरी है, ठीक है। टाइट्रेंट ऊपर से डलेगा, तो यहाँ पे टाइट्रेंट है 0.05 नॉर्मल NaOH, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और नीचे लगा रखिए आपने टेस्ट ट्यूब, एक के बाद एक टेस्ट ट्यूब आप लगाते जाओगे, 14 टेस्ट ट्यूब है आपके पास, ठीक है। और टेस्ट ट्यूब में जो इंडिकेटर आपको डालना है वो डालना है ब्रोमोथाइमोल ब्लू। क्या डालोगे? ब्रोमोथाइमोल ब्लू, ठीक है। ये कन्वर्ट हो जाता है ग्रीन में, ठीक, जब स्टैंडर्ड होता है मामला तो ये ग्रीन में कन्वर्ट हो जाता है। तो कुछ नहीं करना, ऊपर ही ऊपर अपन को लेना है टाइट्रेंट 0.05 नॉर्मल NaOH, नीचे अपन टेस्ट ट्यूब चेंज करते जाएंगे, अपना इंडिकेटर है यहाँ पे ब्रोमोथाइमोल ब्लू, ये कन्वर्ट हो जाएगा ग्रीन में जब स्टैंडर्ड कंडीशन आ जाएगी, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या होगा, ध्यान से सुनना।
अब एक के बाद एक टेस्ट ट्यूब आती रहेगी तो अपन को क्या करना है, उनकी रीडिंग लिख लेनी है, ठीक है। Now for each test tube note the reading and draw a graph for both. अब क्या करना है, जैसे अपन रीडिंग लिखते जाएंगे लिखते जाएंगे तो उसका एवरेज निकालेंगे, एवरेज निकाल के अपन को एक ग्राफ जो है प्लॉट करना है। देखो we do average and then plot a graph. अपन ने कुछ इस तरह से ग्राफ प्लॉट किया, इधर की साइड है अपना टाइट्रेशन वैल्यू और इधर है अपना स्टैंडर्डाइज या फिर बोल लो विटामिन का सॉल्यूशन, ठीक है। तो इधर है विटामिन का सॉल्यूशन, इधर है टाइट्रेशन वैल्यू। अब देखो होगा क्या, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ जो है बढ़नी चाहिए क्योंकि विटामिन जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को बढ़ाता है, ठीक है। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ बढ़नी चाहिए, ठीक। अब देखो यहाँ पे किस तरह से ग्राफ है, देखो मैंने यहाँ पे मेंशन भी किया है कि ये स्टैंडर्ड का ग्राफ है, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रहा है कि टाइट्रेशन वैल्यू के साथ साथ ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होती जा रही है, ठीक। तो ये तो हुआ स्टैंडर्ड वाली बात, स्टैंडर्ड जो कि यहाँ pharmacy से अप्रूव्ड है कि हाँ भैया ये तो ग्रोथ करवाएगा करवाएगा ये वाला विटामिन। तो अब जो अपना टेस्ट वाला है, ठीक है, अब अपन टेस्ट वाले का भी सेम ग्राफ प्लॉट करेंगे और टेस्ट वाले के ग्राफ को स्टैंडर्ड ग्राफ से कंपेयर करेंगे। अगर टेस्ट का ग्राफ और स्टैंडर्ड ग्राफ दोनों एक जैसे हैं तो हमारा टेस्ट जो है पास है, हमारा जो विटामिन है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। आपको बनाना नहीं है अलग से ग्राफ, बस थ्योरी लिखनी है नीचे कि जैसे ये ग्राफ तक पहुंच गए आप लिखते लिखते, उसके बाद आपको लिखना है कि हम जो है टेस्ट का भी सेम ग्राफ अपलोड करेंगे, ठीक है, सेम ग्राफ बनाएंगे, अपलोड करेंगे क्या, ठीक है। तो जैसे ही अपन सेम ग्राफ बनाएंगे, अपन कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड से, अगर स्टैंडर्ड का और टेस्ट का ग्राफ सिमिलर है तो हमारा जो विटामिन है वो सही है, पर अगर टेस्ट का ग्राफ जो है गलत आ रहा है, मतलब स्ट्रेट लाइन नहीं आ रहा, मतलब उसमें ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म सही से नहीं हो पा रही स्टैंडर्ड के जैसे, तो फिर जो आपका टेस्ट वाला है विटामिन वो ख़राब है। तो इस तरह से अपन कंपेयर कर सकते हैं। तो ये हुआ पहला मेथड। चलो तुम्हें समझ तो आया होगा, ठीक है। अब सेकंड वाला देखते हैं अपन, टर्बिडिमेट्रिक मेथड। यहाँ पे अपन को क्या करना है, एक डिवाइस का यूज़ करना है जिसका नाम है फोटो इलेक्ट्रिक कोलोरीमीटर, ठीक है। कैसा अजीब सा नाम है सर, कोलोरी जैसा भी है, ठीक है, फोटो इलेक्ट्रिक कोलोरीमीटर, ठीक। अब नाम से पता लग रहा है टर्बिडिमेट्रिक मेथड, मतलब टर्बिडिटी आएगी, और टर्बिडिटी तो तभी आती है जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, और विटामिन क्या करता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ करवाता है, मतलब जितने ज़्यादा माइक्रो ऑर्गेनिज्म उतनी ज़्यादा टर्बिडिटी, उतना अच्छा विटामिन, ठीक है। क्योंकि विटामिन ज़्यादा तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज़्यादा होने ही चाहिए, तो जिसकी टर्बिडिटी ज़्यादा आएगी वो अच्छा है यहाँ पे, ठीक है। अब चलो देखते हैं यहाँ पे कैसे क्या करना है। तो देख जो पहले वाला अपन मेथड करके आए थे ना, उससे सिमिलर थ्योरी है इसकी, ध्यान से सुनना। एपरेटस, रिएजेंट और प्रोसीजर पूरा पहले वाले की तरह है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ एक चेंज करना है कि दो टेस्ट ट्यूब और लेनी है। सर उधर चौदह टेस्ट ट्यूब हो गई थी, अभी दो और एक्स्ट्रा ले रहे हैं, शर्म नहीं आ रही? अरे अब क्या करें, मेथड है, ठीक है। तो चौदह टेस्ट ट्यूब उधर ले ली थी अपन ने, यहाँ पे दो टेस्ट ट्यूब और एक्स्ट्रा ली है। पर टेंशन मतलब ये जो दो टेस्ट ट्यूब अपन ने ली है ये ब्लैंक है, ठीक है। ब्लैंक बोले तो अनइनऑक्यूलेटेड है, क्या बोलेगा, अनइनऑक्यूलेटेड ट्यूब है, मतलब ब्लैंक ट्यूब है। Blank tube in the sense उसमें कुछ भी नहीं है, ना तो स्टैंडर्ड है, ना टेस्ट सॉल्यूशन है, ना माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ तो है, basal media present in blank.
ठीक है। तो ध्यान रखना basal media stock solution present in black tube, उसके अलावा कुछ भी नहीं है, ना ना टेस्ट है ना माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। अब देख कुछ भी नहीं करना, नॉर्मल सा है, बड़ा सिंपल सा है। देख एक बार सही से देख ले इसको। तो देखो आपको यहाँ पे क्या करना है, इंक्यूबेट करना है। जितने भी टेस्ट ट्यूब है उन सबको इंक्यूबेट करना है thirty to thirty seven degree C, sixteen to twenty four hour, तीस से सैंतीस डिग्री सेल्सियस पे सोलह से चौबीस घंटे आपको इंक्यूबेट करना है सारी टेस्ट ट्यूब को। अब नीचे डायग्राम दे रखा है, बड़ा सिंपल सा है, देखो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन दे रखा है अपन को। सबसे पहले आपको लगाना है यहाँ लैंप, ठीक है, और इधर है सैंपल होल्डर, इसमें अपन को जो है टेस्ट ट्यूब लगानी है, ठीक है। सैंपल होल्डर नाम से पता लग रहा है सैंपल को पकड़ने वाला, तो यहाँ पे टेस्ट ट्यूब जो है फिट होगी, ठीक। एक अपना पावर स्विच है नीचे, एक लाइट कंट्रोल है और एक वेवलेंथ कंट्रोल है। कुछ भी नहीं है देखो, एक तो power switch, light control, wavelength control, ऊपर है लैंप, और इधर अपन ने लगाया सैंपल होल्डर, नाम से पता लग रहा। और एक है यहाँ पे ट्रांसमिटेंस एब्जॉर्प्शंस स्केल, यहाँ पे जो है ये मीटर पे जो है रीडिंग आती रहती है, तो अपन को ध्यान रहेगा, ठीक है। तो कुछ भी नहीं है, बड़ा सिंपल सा डायग्राम है। पावर स्विच आप बना दोगे, सैंपल होल्डिंग आप कर दोगे, लैंप आप लगा दोगे, बड़े एक्सपर्ट हो आप आजकल लैंप लगाने में, तो वेवलेंथ कंट्रोल आप कर दोगे, ठीक है। और ये आराम से आप देख लोगे, मेजर कर लोगे। तो इस तरह से आपको डायग्राम बनाना है। अब यहाँ दो लाइन और लिखो, फिर आपका लेक्चर ख़त्म। देखो अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि now by using uninoculated blank tube adjust the transmittance. अपन को यहाँ पे जो है सैंपल होल्डर में टेस्ट ट्यूब को लगाना है, फिर ट्रांसमिटेंस को जो है एडजस्ट करना है 640 माइक्रोमीटर पे। कितने पे? 640 माइक्रोमीटर पे। और यहाँ पे जो है 100% लाइट पास करानी है फोटो इलेक्ट्रिक कंटेनर में। इतना सा आपको करना है कि टेस्ट ट्यूब होल्डर में टेस्ट ट्यूब लगानी है, उसके बाद आपको जो है ट्रांसमीटर 640 माइक्रोमीटर पे सेट करना है और 100% लाइट पास करानी है फोटो इलेक्ट्रिक कंटेनर में से। इतना सा जब आप करोगे तो होगा क्या, ध्यान से देखो यहाँ पे। Now take reading and plot a graph. अब अपन जब ये सब करेंगे तो अपन को रीडिंग लेनी है और ग्राफ प्लॉट करना है, और जो अपना स्टैंडर्ड का ग्राफ प्लॉट करेंगे अपन, उससे अपन को टेस्ट वाले को कंपेयर करना है। अब आपको एग्जाम में प्लॉट वगैरह नहीं करना है, बस थ्योरी लिखनी है नीचे कि अपन को क्या करना है, अब ग्राफ प्लॉट करना है और जो अपन ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं उससे अपन कंपेयर करेंगे अपने टेस्ट वाले को। और अगर दोनों सिमिलर आ रहे हैं तो मुबारक हो यार, और अगर दोनों सिमिलर नहीं आ रहे, टेस्ट का थोड़ा गड़बड़ आ रहा है, तो फिर जो है टेस्ट में दिक्कत है, ठीक है। तो ये दो मेथड है, इस तरह से आप पता लगा सकते हो कि आपका जो विटामिन है क्या वो सही है, क्या वो सही से ग्रोथ करवा पा रहा है या नहीं करवा पा रहा माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, ठीक है। आई होप आपको मेरा लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको नोट्स के रिक्वायरमेंट तो टेलीग्राम की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आप जाके डाउनलोड कर सकते हो, ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हो। और अगर आपको इंस्टाग्राम से ज्वाइन होना तो उसकी भी लिंक दे रखी है। एक कमेंट कर दो यार, कमेंट करने में कोई बुराई नहीं है, ऐसी और वीडियो आती रहेगी। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.